नमस्कार, मैं आलोक सिंह आज आप लोगों के साथ ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का अगला चैप्टर द एनिमल टिश्यूज़ के बारे में कुछ जानने, कुछ समझने की कोशिश करेंगे। पिछली क्लास में हम लोगों ने ये जाना कि हमारी बॉडी है वो सेल्स की बनी हुई है। बहुत सारे सेल्स मिलकर टिश्यूज़ को फॉर्म करते हैं, बहुत सारे टिश्यूज़ मिलकर ऑर्गन को फॉर्म करेंगे और बहुत सारे ऑर्गन मिलकर एक सिस्टम को बनाते हैं और बहुत सारे सिस्टम्स आपस में मिलकर एक एनिमल बॉडी का फॉर्मेशन करते हैं। वहाँ पर हम लोगों ने ये जाना कि सेल ही हमारी बेसिक यूनिट है जिसके द्वारा पूरे बॉडी का फॉर्मेशन किया जाता है और इसलिए हम लोगों ने कहा था कि cell is the structural unit of life. और उस डेफिनेशन को थोड़ा सा हम लोगों ने मॉडिफाई किया और मॉडिफिकेशन के बाद हम लोगों ने ये जाना कि cell is the structural and functional unit of life. बहुत सारे सेल्स आपस में मिलकर एक नया सिस्टम बनाते हैं जिसे हम लोग कहते हैं इट इज टिश्यूज। मीन्स कि सेल्स क्या है, टिश्यूज क्या है, tissue is the group of cells. आज हम लोग इन्हीं टिश्यूज के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी बॉडी में टिश्यूज कितने टाइप्स की होती हैं और हम इन टिश्यूज को कैसे डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले आइए हम लोग शुरू करते हैं अरे about the definition of tissues, कि टिश्यूज को डिफाइन करना हो तो हम टिश्यूज को किस तरह से डिफाइन करेंगे। हम लोग जान चुके हैं कि टिश्यू क्या है, कि tissue is a group of cells having similar structure, जिसका स्ट्रक्चर एक जैसा है, हैविंग सिमिलर फंक्शन, जिसका फंक्शंस एक जैसा है, एंड हैविंग सिमिलर ओरिजिन, जो एक जगह से ओरिजिनेट हो रहा है, तब हम उस टिश्यू को, उस ग्रुप ऑफ सेल्स को कहेंगे इट इज टिश्यूज। तो क्या डेफिनेशन हो गया टिश्यूज का कि tissue is a group of cells having similar structure, function and origin. हम लोगों ने जाना कि टिश्यू को कैसे डिफाइन करेंगे। जो ये टिश्यू है, पिछली क्लास में हम लोगों ने ये स्टडी किया कि जहां हम सेल्स का स्टडी करते हैं उस चैप्टर या उस टॉपिक को हम लोग कहते हैं इट इज साइटोलॉजी। ठीक उसी तरह से जहां हम टिश्यूज का स्टडी करेंगे उस टॉपिक या उस चैप्टर या उस सब्जेक्ट को हम लोग नाम देंगे इट इज हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी ये हिस्टोलॉजी दो वर्ड के मिलने से बना है, एक को हम कहेंगे हिस्टो और दूसरे को हम लोग कहेंगे लॉगस।
लॉगस हम लोग सभी को मालूम है, इसका मतलब होता है टू स्टडी, और जहाँ भी वर्ड हिस्टो आए उसका मतलब क्या होता है, टिश्यू। मीन्स कि जहाँ पर हम टिश्यू का स्टडी करेंगे, जिस चैप्टर में हम टिश्यू का स्टडी करेंगे उस चैप्टर को या उस टॉपिक को या उस सब्जेक्ट को हम नाम देंगे इट इज़ हिस्टोलॉजी। अब जो ये हिस्टोलॉजी है, चूँकि हम इसमें टिश्यू का स्ट्रक्चर स्टडी कर रहे हैं, और टिश्यू किसकी बनी होती है, सेल्स की बनी होंगी, और सेल्स को हम लोग नेकेड आई से आसानी से देख नहीं सकते, तो उसके लिए हमें माइक्रोस्कोप की आवश्यकता होती है। अब ये जो माइक्रोस्कोप है, चूंकि हम लोग इसका स्टडी माइक्रोस्कोप के थ्रू कर रहे हैं, तो हम लोग इस हिस्टोलॉजी का एक और नाम देते हैं, that is called the micro anatomy या माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी। दोनों में से कोई नाम दे सकते हैं, माइक्रो एनाटॉमी और माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी। इसमें से क्या हुआ, हम वर्ड यूज करें माइक्रो एनाटॉमी, या हम यूज, यूज करें माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी, या हम वर्ड यूज करें हिस्टोलॉजी। इसका मतलब है it is study of tissues. तो ये हो गई हमारी about definition of the tissues. आइए अब हम लोग शुरू करते हैं about types of the animal tissues. अब हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे बॉडी के अंदर, एनिमल बॉडी के अंदर कितने टाइप्स की टिश्यूज होंगी। लेकिन टिश्यूज के टाइप्स जानने से पहले थोड़ा सा हम लोग ये जानते हैं कि किसी भी एनिमल बॉडी को सर्वाइव करने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहली जो आवश्यकता है that is about protection. Protection means कि हमारी बॉडी है, उस बॉडी के सराउंडिंग एनवायरनमेंट्स है और उस एनवायरनमेंट्स में बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स हैं, हार्मफुल बैक्टीरियाज हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं, पैथोजेंस हैं। तो बॉडी को अपने आप को प्रोटेक्ट करना होता है from these harmful substance. Means body के अंदर एक ऐसा सिस्टम होनी चाहिए जो बॉडी में प्रोटेक्शन को प्रोवाइड कर सके। दूसरा पॉइंट हो गया कि हमारी बॉडी के अंदर प्रोटेक्शन तो हो गई, लेकिन अब हमें सर्वाइव करने के लिए हमें फूड की आवश्यकता होगी, एनिमल बॉडी को फूड की आवश्यकता होगी और उसके लिए बॉडी के अंदर कोई ऐसा सिस्टम हो जिससे बॉडी एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सके। तो दूसरी हमारी आवश्यकता हो गई that is the movement. Third आवश्यकता है कि हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स हैं और सभी ऑर्गन्स अपना अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं और अपने फंक्शन को परफॉर्म करते समय वो दूसरे ऑर्गन को कोऑर्डिनेट भी करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो ऑर्गन्स हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। मीन्स कि एक ऐसा सिस्टम बॉडी में होना चाहिए जिसके थ्रू जो ऑर्गन्स हैं, जो टिश्यूज़ हैं, वो एक दूसरे से कनेक्टेड रह सके।
और लास्ट रिक्वायरमेंट है कि बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स हैं वो ऑर्गन्स अपना अपना फंक्शन परफॉर्म करती हैं in coordination with the other organs. Means कि बॉडी के अंदर एक ऐसा सिस्टम है जिसके द्वारा किसी भी ऑर्गन को ये मालूम होगा कि उसको किस दूसरे ऑर्गन को हेल्प करना है, या किसी भी ऑर्गन को ये मालूम होगा कि वो किससे हेल्प ले सकता है। सपोज करें कि हमारे बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन है, ब्लड सर्कुलेशन को तेज़ करना है, फास्ट होना है, तो उस समय वो फास्ट किसके द्वारा होगा? तो by the pumping of heart, कि हार्ट ब्लड को पंप करता है। अब हार्ट बीट बढ़ जाएंगी, जो ब्लड सर्कुलेशन होगा वो ब्लड सर्कुलेशन फास्ट हो जाएगा। इस तरह से बॉडी के अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं सभी ऑर्गन एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे और जो मैसेज है वो मैसेज कन्वे होता रहेगा। मीन्स एक सिस्टम ऐसा भी होना चाहिए बॉडी में जिससे कि हम मैसेज को ट्रांसमिट कर सकें। मतलब क्या हुआ कि बॉडी को मेन फोर रिक्वायरमेंट्स हैं। First one is the protection, second one is the movement, third one is the connection and last one is the transmission. अब हमारे बॉडी के अंदर जो प्रोटेक्शन सिस्टम है वो उसके लिए एक स्पेशलाइज्ड सेल है और उस सेल को हम लोग नाम देते हैं, स्पेशलाइज्ड टिश्यूज हैं, उस टिश्यू को हम लोग नाम देते हैं it is epithelial tissue. ये हमारा फर्स्ट जो टाइप हो गया that is the epithelial tissue. दूसरा टाइप हो गया कि जो ऑर्गन्स हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट हैं, तो जिस ऑर्गन्स के द्वारा एक दूसरे से कनेक्ट होगा उसे लोग कहेंगे कनेक्टिव टिश्यूज। तो हम लोग दो टिश्यू जान लिए। First one, first type is the epithelial tissue, second type is the connective tissue. Third type हो गया that require about the movement, तो इसको हम लोग कहेंगे it is the muscular tissue. और लास्ट हो गया that is about a transmission, तो इसे हम लोग कहेंगे it is the nervous tissue. आप डायग्राम में देख रहे होंगे कि हमारी बॉडी को मूवमेंट चाहिए, तो ये मूवमेंट किससे होगा? तो बाय the muscular tissue के द्वारा। हमारी बॉडी एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगी, वो किसके द्वारा होगा? तो बाय the connective tissues. और लास्ट हो गया कि हमारे बॉडी के अंदर मैसेज को ट्रांसमिट करना है और वो किसके द्वारा होगा? तो बाय the nervous tissues. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि हमारे बॉडी में फोर टाइप्स के टिश्यूज होती हैं। अब हमारा जो मेन टॉपिक है आज का, that is about a study of the epithelial tissue के। आज हम लोग epithelial Tissue के बारे में डिटेल जानने की कोशिश करेंगे कि epithelial Tissue क्या है, इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा और इस epithelial tissues का मेन फंक्शंस क्या है।
हम लोग ये जान चुके कि टिश्यू फोर टाइप्स की होती हैं। अब हम लोग जानेंगे इनमें से जो पहला टिश्यू है epithelial Tissue. आज हम लोग इसी epithelial Tissue के स्ट्रक्चर और फंक्शंस के बारे में डिटेल में जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन स्ट्रक्चर और फंक्शंस को समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग ये जानने की कोशिश करते हैं कि epithelial Tissue होता क्या है और इसे हम कैसे डिफाइन करेंगे। एपिथेलियल दो वर्ड के मिलने से बना है। एक को हम नाम दे रहे हैं it is AP और दूसरे को नाम दे रहे हैं इट इज द थैलियो। जहां वर्ड एपी है, इस वर्ड एपी का मतलब होता है अपॉन, और जहां वर्ड थैलियो है उसका मतलब होता है ग्रो। मीन्स कि वैसा टिश्यू जो किसी दूसरे टिश्यू के ऊपर ग्रो करे उस टिश्यू को हम कहेंगे it is the epithelial tissue. Actual में जो epithelial Tissue होता है वो किसी भी बॉडी का कोई भी सरफेस हो उस सरफेस को ये कवर करता है। बॉडी का कोई भी ऑर्गन हो वो उस ऑर्गन को कवर करेगा। यदि बॉडी का वो ऑर्गन हॉलो ऑर्गन है तो उस हॉलो ऑर्गन की जो वाल होगी उसके आउटर वाल को भी epithelial Tissue कवर करेगा और इनर वाल को भी epithelial Tissue कवर करेगा। यदि सपोज करें कि बॉडी का कोई ऑर्गन वो ट्यूब शेप में है, जैसे ब्लड वेसल, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जहाँ पे भोजन डाइजेस्ट होती हैं जो ट्यूब के फॉर्म में होंगी, तो उस ट्यूब का जो वाल है उस वाल का आउटर सरफेस epithelial Tissue का बना होगा, इनर सरफेस भी epithelial Tissue का बना होगा। यदि सपोज करें कि हमारे बॉडी के अंदर कोई बॉडी कैविटीज़ हैं, जैसे थोरेसिक कैविटी या एब्डोमिनल कैविटी, तो ये जो और भी इसके अलावा बहुत सारे कैविटीज़ होती हैं, ये जो कैविटीज़ हैं उस कैविटीज़ का जो इनर लाइनिंग है वो इनर लाइनिंग भी हमारे इसी epithelial Tissue की बनी होंगी। मीन्स कि ये बॉडी की सरफेस को कवर करेगा, बॉडी के सरफेस पे प्रोटेक्शन करेगा और उसके साथ साथ यदि वो कैविटी है तो वहाँ पर वो लाइनिंग बनाएगा। हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं लाइनिंग। मैं उम्मीद करता हूँ कि हम में से हर एक को मालूम होगा कि जब हम वर्ड लाइनिंग यूज कर रहे हैं इसका क्या मीनिंग है।
लाइनिंग, क्या सभी को मालूम है लाइनिंग क्या होता है? चलिए, जिनको नहीं मालूम है उनके लिए हम बता देते हैं कि लाइनिंग का मतलब क्या है। जैसे आप घर में देखते होंगे कि लेडीज़ अपने सूट को स्टिच करवाती हैं, उस सूट के नीचे एक परत होता है, एक कपड़ा होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, it is the lining. जो गर्ल्स स्टूडेंट हैं उनको मालूम होगा लाइनिंग का क्या मीनिंग है। बॉयज़ हैं वो भी अपने घरों में देखते होंगे कि सूट के नीचे एक और कपड़ा होगा और उस कपड़ा को हम लोग क्या कहते हैं, it is the lining. ठीक इसी तरह से कि हमारी बॉडी कैविटीज़ है, उस कैविटीज़ का अपना वाल है, लेकिन उसके वाल के साथ साथ एक और लेयर होगी, epithelial tissues की लेयर होंगी, एपिथेलियल सेल्स की लेयर होंगी, और उस लेयर को हम लोग क्या कहेंगे, it is lining. चलिए आइए इसे हम लोग डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं कि epithelial Tissue कहाँ पे पाई जाती है। सपोज करें कि हमारा बॉडी है और बॉडी के ऊपर स्किन है, तो स्किन के ऊपर जो टिश्यूज होंगी वो टिश्यूज क्या होंगी हमारी, that is the epithelial tissues. कि बॉडी की जो स्किन है, स्किन का आउटर सरफेस क्या हो गया, it is the epithelial tissue. Suppose कीजिए कि हमारे पास कोई ऑर्गन है, जैसे एग्जांपल हम लेते हैं that is the stomach. हमारे पास स्टमक है, तो स्टमक का जो आउटर सरफेस होगा उस आउटर सरफेस पे जो टिश्यू होंगी उस टिश्यू को हम क्या कहेंगे, it is the epithelial tissue. ठीक इसी तरह से जो हमारे स्टमक का वाल है, इस वाल के अंदर जो इंटरनल सरफेस है, जो इनर सरफेस है, उस इनर सरफेस पे जो लिक्विड होंगी, सॉरी जो टिश्यू होंगी, उस टिश्यू को हम लोग क्या नाम देंगे, it is the epithelial tissue. दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। सपोज करें कि हमारे पास ब्लड वेसल है और इस ब्लड वेसल के अंदर पर भी दो तरह की टिश्यू सरफेस, सरफेस पाई जाएंगी, एक आउटर सरफेस और दूसरा हो गया इनर सरफेस। तो जो आउटर सरफेस है, ये आउटर सरफेस भी किसकी बनी होगी, that is the epithelial tissue. या जो इनर सरफेस है वो इनर सरफेस भी किसकी बनी होगी, that is the epithelial tissue. Means कि बॉडी का कोई भी ऑर्गन हो, सॉलिड ऑर्गन हो, तो उसका आउटर सरफेस epithelial Tissue से कवर्ड होगा। यदि वो हॉलो ऑर्गन है, कोई ट्यूब है, जैसे कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या ब्लड वेसल्स, तो वो जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है उसका भी वाल, जो आउटर वाल होगा वो epithelial Tissue है और जो इनर वाल होगा वो भी epithelial Tissue होगा। इसका नाम बदल जाता है, आउटर वाले को हम कहेंगे एपिथेलियल और इनर वाले को कहेंगे एंडोथेलियल। Epithelial and endothelial, लेकिन दोनों का जो स्ट्रक्चर है, दोनों का जो फंक्शन है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होता है।
सपोज करें कि हमारे बॉडी के अंदर बॉडी कैविटी है। अभी हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारी बॉडी में बॉडी कैविटी है। हमारी ये थोरेसिक कैविटी हो गई, ये हमारी एब्डोमिनल कैविटी हो गई, ये हमारी पेल्विक कैविटी हो गई। तो अब ये इस बॉडी की जो बॉडी कैविटी की जो इनर लाइनिंग है, ये हमारी इनर लाइनिंग हो गई। ये जो इनर लाइनिंग है, इस इनर लाइनिंग किसकी बनी होगी? तो it will be made up of the epithelial tissue. Means body का कोई भी पार्ट हो, कोई भी ऑर्गन हो, सॉलिड ऑर्गन हो या हॉलो ऑर्गन हो या ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर हो, उसका आउटर और इनर पोर्शन होगा वो epithelial Tissue का बना हुआ होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि सपोज करें कोई epithelial Tissue है तो उसका जो आउटर सरफेस है, अब मैं किसकी बात कर रहा हूं, epithelial Tissue की, कि epithelial Tissue का जो आउटर सरफेस होगा वो इन्वायरमेंट के कांटेक्ट में होगा। यदि वो बॉडी के अंदर है तो वो किसी न किसी बॉडी फ्लूइड के कांटेक्ट में रहेगा, मीन्स वो फ्री सरफेस होगा। आउटर यदि वो बॉडी के बाहर है तो वो इन्वायरमेंट के कांटेक्ट में है, यदि वो बॉडी के अंदर है तो किसी न किसी बॉडी फ्लूइड के कांटेक्ट में रहेगा। और इसी epithelial Tissue का जो इनर पोर्शन होगा वो इनर पोर्शन किसी दूसरे टिश्यू के कांटेक्ट में रहेगा, यूजुअली वो कनेक्टिव टिश्यू के कांटेक्ट में रहता है। क्लियर बात ये? तो ये हम लोगों ने जाना कि epithelial Tissue क्या है। epithelial Tissue का थोड़ा सा और जानकारी हासिल करते हैं कि यह एक ऐसा टिश्यू है जिसका ग्रोथ हमारे बॉडी में सबसे पहले होगा। हमें मालूम है कि ह्यूमन बॉडी या कोई भी एनिमल है उसका ग्रोथ मदर के वोम्ब में प्रेगनेंसी के समय होता है और वो जिससे डेवलप होता है उसको हम लोग वर्ड यूज करते हैं, it is a embryo. Means embryo क्या हो गया कि वहाँ पे ग्रोथ हो रहा है, स्पर्म और ओवा का फ्यूजन हुआ और एम्ब्रियो का ग्रोथ हुआ, और वहाँ जो एम्ब्रियो बन रहा है उस एम्ब्रियो का जो सबसे पहला टिश्यू डेवलप होगा, पहले वो लिक्विड फॉर्म में होगा, जब वो पहला टिश्यू डेवलप होगा वो टिश्यू हमारा क्या है, that is the epithelial tissue. दूसरी कैरेक्टरिस्टिक्स है epithelial Tissue की कि हमारे बॉडी के अंदर जितने भी टिश्यूज होंगे उन सभी के अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो रीजनरेट हो। रीजनरेट मीन्स है कि एक बार बन गया और किसी कारण से उस टिश्यू का या उस सेल का डेथ हो गया, तो हमारा बॉडी फिर से दोबारा से उस टिश्यू को फॉर्म कर देता है। जैसे हम मान लीजिए कि आपके स्किन पे कोई कट लग गई, कट रहती है लेकिन धीरे धीरे वो कट हील हो जाती है, मीन्स वहाँ पे नए टिश्यू का फॉर्मेशन हो गया और हमारा स्किन इंटैक्ट हो गई, स्किन पहले के जैसा हो गया। मीन्स कि हमारे बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स हैं सभी सेल्स अपने आप को रीजनरेट करते रहते हैं।
अब इनमें से जो epithelial Tissue है उसके बारे में कहा जाता है कि it is the fastest growing tissue, means इसकी जो ग्रोथ होती है वो सबसे फास्ट होती है, इसकी जो रीजनरेशन है वो सबसे फास्ट है। और एक बात और जान लीजिए कि हमारे बॉडी के अंदर जो नर्वस टिश्यू है उसका ग्रोथ सबसे स्लो है। मीन्स कि यदि हमारे बॉडी का न्यूरॉन्स का डेथ हो गया, हमारे बॉडी के नर्व सेल्स का डेथ हो गया, तो क्या हो गया कि हमारी उसकी ग्रोथ या तो होगी ही नहीं, और होगी तो बहुत ही ज़्यादा स्लो स्पेस से होती है। जैसे आप देखते होंगे कि जैसे जैसे पर्सन्स की एज बढ़ती है उनको भूलने की आदत ज़्यादा होने लगती है। उसका कारण क्या है कि उनके बॉडी के अंदर जो नर्व सेल्स हैं वो नर्व सेल्स डैमेज हो रहे हैं, और डैमेज होने के बाद वो दोबारा से रीजनरेट नहीं हो रहे हैं, और चूँकि नर्व सेल्स कम हो रहे हैं, नर्व सेल्स ख़त्म हो जाएंगे तो उनकी जो याददाश्त होती है वो याददाश्त कम हो जाती है, और इस तरह से उनकी याददाश्त वो भूल भी जाते हैं। कई लोग ऐसे भी हो जाते हैं ओल्ड एज में कि उन्हें याद ही नहीं रहता कि उनके घर का एड्रेस क्या है, उनके घर का फ़ोन नंबर क्या है, उसके घर में कौन-कौन से मेंबर हैं। यहाँ तक हो जाता है कि अपने मेम-, घर के मेंबर को रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पाते। तो ये सब क्यों हो रही है? क्योंकि जो नर्वस टिश्यू है यदि वो एक बार डेड हो गई तो फिर उसका रीजनरेशन नहीं होगा। और दूसरी तरफ हम क्या स्टडी कर रहे हैं कि जो epithelial Tissue है ये फास्टेस्ट ग्रोइंग टिश्यू है। तो ये तो हम लोगों ने जाना कि epithelial Tissue के बारे में कि epithelial Tissue क्या होता है। कभी आपने सोचा कि हम बार-, बाहर बारिश में जा रहे हैं और स्किन के ऊपर वाटर कांटेक्ट आया और वाटर वहां से अलग हो गया, या आप किसी पर्सन को देख रहे होंगे कि एक ही एज के दो पर्सन है, सपोज करें कि 60 इयर्स ओल्ड है, एक के चेहरे पे ग्लो होंगी, उनकी स्किन टाइट होंगी, उनके स्किन में ग्लो होंगी, वहीं आप दूसरे पर्सन का चेहरा देखेंगे तो उनके चेहरे पे रिंकल्स आ जाएंगे और चेहरे पे झुर्रियाँ नजर आएंगी और दोनों के स्किन में क्लियर डिफरेंस महसूस दिखाई देगी। क्या कभी आपने ये जानने की कोशिश की कि ऐसा क्यों हो रहा है? एक पर्सन का स्किन तो बहुत ग्लो कर रहा है लेकिन दूसरे का पर्सन का स्किन ग्लो नहीं कर रहा है। एक पर्सन के स्किन में झुर्रियां पड़ गई, रिंकल्स आ गए, लेकिन दूसरे पर्सन के एक ही एज का दोनों है लेकिन दूसरे पर्सन के स्किन पे किसी तरह का कोई चेंजेस नहीं आया। आज हम लोग इसी बात को जानेंगे जब हम इस पूरे टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे कि regarding structure of the epithelial tissues. आइए अब अपने हम लोग टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक हमारा है that is the structure of the epithelial tissue.
अब देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है स्ट्रक्चर के बारे में कि जो epithelial Tissue है, ये epithelial Tissue के अंदर हम लोग को मालूम है कि जितने भी टिश्यूज होती हैं सारी टिश्यू किसकी बनी होती हैं, सेल्स की बनी होंगी। और जो epithelial Tissue के अंदर जो सेल्स होंगी ये सारी की सारी सेल्स क्लोजली पैक्ड सेल्स होंगे। जब वर्ड यूज कर रहे हैं क्लोजली पैक्ड सेल्स, इसका मतलब क्या हो गया कि जो दो सेल हैं उन दो सेल के बीच में कोई भी स्पेस नहीं पाया जाएगा। जैसे सपोज करके हमने यहाँ पे ये हम बना रहे हैं, दिस इज द सेल, तो इन सेल, दो सेल्स के बीच में कोई भी स्पेस नहीं पाया जाएगा, तो हम क्या कहेंगे, it is a closely packed cells. और जब दो सेल के बीच में स्पेस पाया जाता है तो उसके लिए हम एक अलग सा वर्ड यूज करते हैं और वो वर्ड हमारा है that is the intercellular space. देखिए वर्ड हमारा है इंटरसेलुलर स्पेस। अब देखिए यहाँ पे वर्ड आ गया इंटरसेलुलर। क्या कभी आपने इससे पहले ये इंटर वर्ड सुना कि इंटर का मतलब क्या होता है? जैसे हम कोशिश कीजिए जानने के लिए, अपने ब्रेन पे स्ट्रेस दीजिए कि आपने इससे पहले inter, E N T E R word हम नहीं यूज कर रहे हैं। हमारा वर्ड क्या है इंटर का spelling I N T E R. क्या कभी आपने सुना, सोचा कि इंटर वर्ड का क्या मतलब है? आपने सुना होगा इंटरवल वर्ड सुना होगा। जब आप पिक्चर देख रहे हैं तो वहां बीच में क्या होता है, ब्रेक आता है और उसको क्या कहते हैं, इंटरवल, इंटर। या जैसे आप प्लस टू कर रहे हैं, कहीं कहीं पर इस प्लस टू को हम लोग कहते हैं intermediate of science. Inter word जब भी आए इसका मतलब होता है कि दो चीजों के बीच का जो चीज होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, इंटर। जैसे मान लीजिए हमने टेंथ कर लिया, हमारी स्कूलिंग कंप्लीट हो गई, लेकिन हम ग्रेजुएशन में जाएंगे तो क्या हो गया, बीएससी होगा, कॉलेज में हम जाएंगे तो बीएससी होगा। उसके बीच की जो स्टडी है, जो आप प्लस टू कहते हैं, उस स्टडी को हम क्या नाम देते हैं, इट इज द इंटरमीडिएट। जैसे मान लीजिए हम पिक्चर देख रहे हैं, पिक्चर में बीच में एक ब्रेक आ गया, मीन्स फर्स्ट पार्ट पहले हो गया, सेकेंड पार्ट बाद में हो गया, तो वो जो ब्रेक आया उसका हम लोग क्या नाम देंगे, इट इज द इंटरवल। तो यहां पे हम क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, इंटरसेलुलर स्पेस। जब हम वर्ड यूज करते हैं इंटरसेलुलर स्पेस, इसका मतलब क्या हो गया कि वैसा स्पेस जब दो सेल के बीच में जो एम्प्टी स्पेस होगा उससे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज इंटरसेलुलर स्पेस। तो जो हमारा ये एपिथेलियल सेल्स है, ये एपिथेलियल सेल्स टाइटली पैक्ड सेल्स होंगी और इसके बीच में, दो सेल्स के बीच में कोई भी गैप नहीं होगा, there will be no intercellular स्पेस। और यदि वो इंटरसेलुलर स्पेस हुआ भी तो वो इंटरसेलुलर स्पेस वेरी लिटिल, बहुत ही स्मॉल होगा, and it this space shall be filled with the cemented material. Means कि वहाँ पे बीच में कोई ऐसा मटेरियल, सीमेंटेड मटेरियल, सीमेंटेड मतलब सीमेंट का मतलब क्या होता है, दो चीज़ों को ज्वाइंट करने वाला मटेरियल। तो उस स्पेस के बीच में कोई ना कोई मटेरियल होगा और उसे हम क्या कहेंगे, it is a cemented material, जो कि दोनों सेल्स को आपस में फिक्स करके रखेगा, आपस में ज्वाइंट करके रखेगा। अभी तक हमने क्या जाना कि epithelial tissues grow on any other tissue, usually grow on the connective tissue. It consists of closely packed cells. There will be no space between two cells, or there will be very little space between two cells, and this space is called intercellular space. If there is any intercellular space, it will be filled with the cemented material. तो ये तो हम लोगों ने जाना कि epithelial Tissue का स्ट्रक्चर क्या होता है। इस स्ट्रक्चर को आगे जानने से पहले थोड़ा सा हम लोग और जानते हैं epithelial Tissue के बारे में। वो क्या हमारा है कि एपिथेलियल, इस epithelial Tissue की एक और खासियत है, इसके अंदर एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसे हम लोग कहते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन। बेसमेंट मेम्ब्रेन एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो सिर्फ epithelial tissues में ही पाई जाएंगी, इसके अलावा किसी और दूसरे टिश्यूज में बेसमेंट मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है। यहाँ पे जो epithelial tissues हैं उनके अंदर जो सेल्स हैं, मीन जो epithelial सेल्स हैं, एक्चुअल में ये epithelial सेल्स इसी बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर टाइटली पैक्ड होते हैं। मीन्स एक लेयर होगा और इस लेयर के ऊपर ही सारी की सारी सेल्स पाई जाएंगी और उस लेयर का हम क्या नाम देंगे, it is a basement membrane. अब ये जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है एक्चुअल में it is a non living part, it is fibrous part and made up of supporting material. Means इस बेसमेंट मेम्ब्रेन का मेन फंक्शन है कि यह एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जिसके ऊपर epithelial सेल्स अरेंज रहते हैं। यह एक सपोर्ट प्रोवाइड करता है जिसके ऊपर epithelial सेल्स अपने आप को फिक्स करते हैं। मीन्स जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है वो basement membrane fibrous in nature है जो कि स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड कर रहा है और उसके साथ साथ सपोर्ट भी प्रोवाइड कर रहा है टू द epithelial सेल्स या epithelial tissues.
इस बेसमेंट मेम्ब्रेन के बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। जैसे सपोज करें कि this is the basement membrane, और ये जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है, इस बेसमेंट मेम्ब्रेन पे दो लेयर पाई जाएंगी। एक को हम लोग कहेंगे this layer that is present towards the cell and this layer that will present towards the connective tissue. हमने मालूम है कि epithelial Tissue कहाँ ग्रोथ हो रहा है, तो ऑन the connective tissues. अब बेसमेंट मेम्ब्रेन का जो लेयर सेल की तरफ होगा, एपिथेलियल सेल की तरफ होगा, उसके लिए हम एक स्पेशल नाम देते हैं कि it is the basal lamina. Basal lamella, B A S A L, lamella, L A M I L A, means it is called basal lamella. और बेसमेंट मेम्ब्रेन का वो पार्ट जो कनेक्टिव टिश्यू की तरफ होगा उससे हम लोग कहते हैं it is the fibrous lamella. Fibrous lamella, F I B R O U S, fibrous lamella. जहां भी वर्ड लेमिला आए मीन्स क्या हुआ कि एक फ्लैट स्ट्रक्चर, एक सरफेस हो गया। उसको हम क्या यूज करते हैं, लेमिला मीन्स एक फ्लैट सरफेस और एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसके ऊपर किसी चीज को आराम से प्लेटफॉर्म की तरह यूज किया जा सके। तो क्या हो गया कि basement membrane is made up of basal lamella and the fibrous lamella. जो बेसल लेमिला है, ये बेसल लेमिला एक्चुअल में एपिथेलियल सेल्स के द्वारा बनाई जाती हैं, जबकि जो फाइब्रस लेमिला है, इस फाइब्रस लेमिला दोनों के द्वारा, एपिथेलियल सेल्स भी और कनेक्टिव टिश्यूज भी, कनेक्टिव टिश्यू के सेल्स हैं, दोनों सेल्स मिलकर के फाइब्रस लेमिला का फॉर्मेशन करते हैं। और जो हमारी एपिथेलियल लेयर है मीन्स बेसल लेमिला है, और जो हमारी फाइब्रस लेमिला है, इसके बीच में एम्प्टी स्पेस है। उस एम्प्टी स्पेस में कोई ना कोई लिक्विड या कोई ना कोई सेमी सॉलिड या कोई ना कोई सब्सटेंस पाई जाएंगी और उस सब्सटेंस को लोग कहते हैं it is matrix, M A T R I X. तो बेसल लेमिला और फाइब्रस लेमिला के बीच में मैट्रिक्स पाई जाती हैं और ये जितनी हैं सभी की सभी क्या हैं, these are the non living part of the epithelial tissues. तो इस तरह से हम लोगों ने जाना कि epithelial Tissue क्या होती हैं। अब हम लोग जानेंगे कि epithelial Tissue को डिफ-, डिव-, डिवाइड करना हो तो इसे हम कितने पार्ट्स में या कितने टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो epithelial Tissue यूजुअली हम लोग टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं। एक हम लोग कहते हैं सिंपल epithelial Tissue और दूसरे को हम लोग कहेंगे it is the compound epithelial Tissue. Simple epithelial Tissue and compound epithelial Tissue.
ये डिवीज़न बहुत ही आसान है कि सपोज करें कि हमारे पास जो epithelial Tissue है और इस epithelial Tissue के ऊपर जो सेल्स हैं वो सेल्स या epithelial, epithelial Tissue में जो सेल्स हैं, जो बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर सेल्स हैं, वो सिंगल लेयर सेल्स हैं, मीन्स वो सिर्फ एक लेयर की सेल्स हैं। मैं बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर सिर्फ सिंगल लेयर सेल्स पाई जाएंगी, तब उस तरह की epithelial Tissue का हम नाम देते हैं it is the simple epithelial Tissue. और यदि इस बेसमेंट मेम्ब्रेन पे जो सेल्स के लेयर हैं वो दो लेयर हैं या दो से ज़्यादा लेयर हैं, तब हम उस तरह के टिश्यूज का क्या नाम देंगे, it is the compound epithelial Tissue. Epithelial Tissue consists of a single layer of epithelial cells on the basement membrane. This type of tissue is called simple epithelial Tissue. और दूसरा क्या हो गया कि epithelial cells, several layers of epithelial cells present on the basement membrane is called compound epithelial tissues. तो हम लोग क्लियर होगी बात है कि epithelial Tissue कितने टाइप की हो गई, टू टाइप्स की, simple epithelial Tissue and compound epithelial Tissue. अब देखिए, अब जो ये सिंपल epithelial Tissue है, इस सिंपल epithelial Tissue को हम लोग फर्दर डिफरेंट पार्ट्स में या डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। ये टाइप्स हैं, ये it depends upon the shape of the cells, कि जो सेल है उस सेल का क्या शेप है, उस शेप के अनुसार हम इसको डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड करते हैं। यदि सपोज करें कि जो सिंपल एपिथेलियल सेल है और वो सिंगल लेयर की बनी हुई है और वो जो सेल है वो सेल हमारी फ्लैट सेल्स है। देखिए यहाँ पे क्या क्या कहा जाता है, these are the flat cells, कि ये जो सेल्स हैं वो सारी क्या हमारी हैं, फ्लैट सेल्स हैं। तब हम इस तरह के epithelial Tissue का नाम देते हैं, it is the simple squamous epithelial Tissue. अब ये हो सकता है कि स्क्वैमस वर्ड आप पहली बार सुन रहे हो। स्क्वैमस, जस्ट इमेजिन कीजिए स्क्वैमस वर्ड कहां से आ रहा है। आप स्केल वर्ड सुना होगा, स्केल एस सी ए एल ई आ रहा होगा आपके दिमाग में। What is the scale? Scale का मतलब आप क्या सोच रहे होंगे कि जो मेजरमेंट के लिए एक स्केल होता है जिसके थ्रू हम किसी चीज़ की मेजर करते हैं मिलीमीटर या सेंटीमीटर या इंच में, उसे स्केल कहते हैं। एक और स्केल होता है, जैसे मान लीजिए कि फिश है, फिश के बॉडी के ऊपर छोटे-छोटे स्केल्स पाई जाती हैं, या स्नेक है, स्नेक के बॉडी पे छोटे-छोटे स्केल्स पाई जाती हैं। तो यहाँ पे हम जो बात कर रहे हैं वो इस मेजरमेंट स्केल की नहीं बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, वो स्केल जो फिश के ऊपर पाई जाती हैं, मीन फिश के स्किन के ऊपर जो पाई जाती हैं, मीन्स वैसा स्ट्रक्चर जो उस स्केल के शेप का हो, जो वैसा epithelial tissue जिसका जो सेल्स हैं वो सेल्स फ्लैट सेल्स हों, तब हम उसे क्या कहेंगे? It is the simple squamous epithelial tissue. Simple हुई बात ये, simple squamous epithelial tissue. Simple क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे सेल का सिंगल लेयर है। यदि सपोज करें कि यही लेयर बहुत ज़्यादा लेयर्स हो, कोई ऐसा टिश्यू है, epithelial Tissue है जहां पर ये सेल्स की लेयर बहुत ज़्यादा है, तब उसे हम लोग क्या नाम देंगे? It is the compound squamous epithelial tissue. लेकिन यहाँ पे हम वर्ड क्या यूज कर रहे हैं? Stratified squamous epithelial tissue. Stratified, जहां भी वर्ड स्ट्रेटिफाइड हो मतलब स्ट्रेट, और वहां पे बहुत सारे लेयर्स हैं, जब उसे लोग तब उसे क्या कहेंगे? It is the stratified. लेकिन हम वर्ड क्या यूज कर रहे हैं? कंपाउंड। हम कंपाउंड वर्ड क्यों यूज कर रहे हैं हमें बाद में पता चलेगा। अभी आप इसका नाम आप दे सकते हैं कंपाउंड स्क्वैमस epithelial Tissue, या दूसरा नाम दे सकते हैं स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस epithelial Tissue. मतलब स्ट्रेटिफाइड का मतलब क्या हो गया? सेवरल लेयर्स। मीन्स यहाँ पे जो स्क्वैमस सेल्स हैं वो उसके सेवरल लेयर पाई गई, तो उसे हम नाम दिया it is the strati it is stratified squamous epithelial tissue. जो दूसरा टाइप है that is, वहां पे जो epithelial tissues है उसकी जो सेल का साइज है वो क्यूब के सेल का साइज है। क्यूब समझते होंगे सभी, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे? जो लंबाई चौड़ाई और गहराई तीनों बराबर हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? It is the cube. Mean जो सेल है उसका सेल का शेप कैसा है? क्यूब की तरह है, तब उसे हम कहते हैं सिंपल क्यूबॉइडल epithelial Tissue. और तीसरा हो गया हमारा कि यदि सपोज करें कि जो सेल है उस सेल का जो शेप है वो कॉलम शेप में है। कॉलम शेप मीन्स कि उसकी हाइट ज़्यादा है लेकिन विड्थ और डेप्थ कम है, तो उसे कहेंगे कॉलम शेप। तो ऐसा epithelial Tissue जिसकी सेल से कॉलम शेप का हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? It is the columnar epithelial tissue. इस तरह से हम लोगों ने जाना कि जो epithelial Tissue है उनको हम लोग थ्री ग्रुप में डिवाइड, पहले तो टू ग्रुप में डिवाइड किया, simple epithelial and compound epithelial. जो सिंपल एपिथेलियम है उसको फिर थ्री ग्रुप में डिवाइड किया। First one is the simple squamous epithelium, second one is the simple cuboidal epithelium and third one is the simple columnar epithelium. और वहां पे यदि एक से ज़्यादा लेयर है तो यदि स्क्वैमस है तो उसका नाम दिया हम लोगों ने स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम, और जो क्यूबिकल है तो उसे हम लोग क्या नाम देंगे? Stratified cuboidal epithelium.
एक और टाइप का होता है जिसे हम लोग कहते हैं glandular epithelium. Glandular, G L A N D U L A R, glandular epithelium. इस ग्लैंडुलर एपिथेलियम में क्या हो गया कि यूजुअली जो कॉलुमनर एपिथेलियम है, इस कॉलुमनर एपिथेलियम के अंदर एक ग्लैंड्स होंगे, जिस ग्लैंड्स के द्वारा कोई ना कोई केमिकल सिक्रीट होगा, कोई ना कोई केमिकल का फॉर्मेशन होगा। यदि वो कॉलुमनर सेल है और उसके साथ साथ उसके अंदर ग्लैंड्स भी बनी हुई हैं, तब हम उसका क्या नाम देंगे, it is the glandular epithelium या सिंपल ग्लैंडुलर कॉलुमनर एपिथेलियम। इसके अलावा कभी-कभी क्या होगा कि जो कॉलुमनर शेप होती हैं, उस कॉलुमनर शेप के ऊपर छोटे-छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती हैं और इस हेयर लाइक स्ट्रक्चर का हम नाम देते हैं it is cilia, C I L I A, cilia. तो अब इसे कहेंगे सिलिएटेड कॉलुमनर एपिथेलियम। तो कौन कौन से नाम हम लोगों ने स्टडी कर लिया? First one is the simple squamous epithelium, second one is the simple cuboidal epithelium, third one is the simple columnar epithelium, fourth one is the simple glandular epithelium and fifth one is the simple ciliated epithelium. और यदि यहाँ पर लेयर एक से ज़्यादा हो जाएंगे तो नाम तो सारे यही रहेंगे, सिर्फ सिंपल वर्ड की जगह पर हम क्या वर्ड ऐड कर लेंगे, that is the stratified squamous epithelium. इसके अलावा इस डायग्राम में एक और वर्ड हमें दिखाई दे रहा है, that is the pseudo stratified columnar epithelium. पहले हमने क्या स्टडी किया, कॉलुमनर एपिथेलियम, यहाँ पे वर्ड क्या है, स्यूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम। अब देखिए वर्ड क्या है, स्यूडो। जहां भी वर्ड स्यूडो आए, इस स्यूडो का मतलब होता है झूठा, गलत या फेक, या हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए ऐसा किया जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, it is pseudo. अब क्या कहा जा रहा है कि स्यूडो स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटिफाइड का मतलब क्या हो गया कि जहां पे सेल्स के बहुत सारे लेयर्स हों, उस तरह के एपिथेलियल को हम क्या कहते हैं, स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। लेकिन वर्ड क्या कर रहे हैं, pseudo stratified columnar epithelium. Means ये देखने में तो ऐसा लग रहा है कि ये हमारा बहुत सारे लेयर्स के बने हुए हैं, लेकिन एक्चुअल में ये सिंगल लेयर की बनी हुई है। मतलब इसका जो विजिबल लुक है, लुक ऐसा लग रहा है कि ये डिफरेंट लेयर्स की बनी है, लेकिन एक्चुअल में ये सिंगल लेयर्स की बनी होती है, इसलिए इसे हम कहते हैं it is pseudo stratified columnar epithelium. और यह दूसरा हो गया हमारा स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम, मीन्स कि जहाँ पे दो लेयर पाई जाएंगी या दो लेयर सेल्स की या दो से ज़्यादा लेयर पाई जाएंगी, तो उसे हम लोग क्या नाम देंगे, it is the stratified columnar epithelium. तो अभी तक हम लोगों ने ये जाना कि epithelial Tissue कितने टाइप्स की होती हैं डायग्राम के थ्रू। अभी देखिए यहाँ पे हम लोग स्लाइड के ऊपर लिखा हुआ है नाम, हर एक का नाम लिखा हुआ है, simple squamous epithelial tissue, simple cuboidal epithelial tissue, simple columnar epithelial tissue, simple glandular epithelial tissue, simple ciliated epithelial tissue and pseudo stratified epithelial tissue. और इस pseudo stratified epithelial tissue में दो बार लिखा हुआ है, that is the pseudo stratified columnar epithelial tissue और दूसरा हो गया pseudo stratified columnar ciliated epithelial tissue. Pseudo का मतलब क्या हो गया, झूठा, मीन्स वह लग रहा है देखने में कि ये सेवरल लेयर्स के हैं लेकिन वो सिंगल लेयर्स की बनी हुई है। अब हम लोग ये जानेंगे एक एक करके। अभी तक हम लोगों ने ये जाना कि शेप के अनुसार epithelial Tissue को हम कितने टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। अब आइए हम लोग इसी टाइप को समझते हैं कि फंक्शन के अकॉर्डिंग हम इसे कितने टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। अभी तक जो हम लोगों ने स्टडी किया उसमें हम लोगों ने ये पाया कि जो epithelial tissues हैं इसका मेन फंक्शन है that is the protection, कि ये बॉडी को या किसी भी स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करता है। दूसरा फंक्शन उन्होंने ये देखा कि ये सिक्रीशन का काम भी कर रहा है, कि ग्लैंडुलर epithelial Tissue है जो किसी न किसी चीज़ को सिक्रीट कर रही हैं। और एक और फंक्शन, मेन फंक्शन होता है that is the absorption, कि यदि कोई चीज़ इसके कांटेक्ट में आएंगी तो उसको ये एब्जॉर्ब भी करेंगे। अब इन्हीं फंक्शन के अकॉर्डिंग आइए हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि epithelial Tissue को हम लोग कितने टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने जो स्टडी किया that is the squamous epithelial tissue. Squamous epithelial tissue में क्या देखा हम लोगों ने कि जो लेयर है वो बहुत ही थिन लेयर है, सिंगल लेयर है, और कोई भी not only squamous, किसी भी टिश्यूज के अंदर जो epithelial Tissue है कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस इसके अंदर नहीं पाई जा रही है। इसका मतलब क्या हो गया कि epithelial tissues के अंदर ब्लड कैपिलरीज एंटर नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि एक तो बेसमेंट मेम्ब्रेन है जो ब्लड कैपिलरीज के एंट्री को ब्लॉक कर रही है, दूसरा कि जो सेल स्पेस है उनके बीच में किसी भी तरह का कोई इंटरसेलुलर स्पेस नहीं पाया जा रहा है, और जब इंटरसेलुलर स्पेस नहीं पाया जाएगा तो epithelial tissues के अंदर ब्लड कैपिलरीज एंटर नहीं कर पाएंगी।
और जब ब्लड कैपिलरीज इसके अंदर एंटर नहीं कर पाएंगे तब क्या होगा कि इनको न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। हमारे, हम सभी को मालूम है कि ब्लड, ब्लड सर्कुलेट करता है हमारे बॉडी के अंदर और उसका एक फंक्शन है कि ये न्यूट्रिएंट मटेरियल को जो जीआईटी से एब्जॉर्ब हुआ है, डाइजेस्टिव सिस्टम से एब्जॉर्ब हुआ है, वो न्यूट्रिएंट मटेरियल सभी सेल्स तक पहुंचती हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी ब्लड कैपिलरीज नहीं है। अब क्या हो गया कि हम लोगों को ये भी मालूम है कि जो बेस, अ, epithelial tissues होती हैं वो किसी न किसी कनेक्टिव टिश्यूज़ के ऊपर पाई जाती हैं। मीन्स इसके नीचे क्या होगा, कनेक्टिव टिश्यू होगा और इन कनेक्टिव टिश्यूज़ के अंदर ब्लड कैपिलरीज पाई जाएंगी। अब क्या हो गया कि जो न्यूट्रिएंट होंगे वो इन ब्लड कैपिलरीज से डिफ्यूज होकर के हमारे इस epithelial tissues के अंदर एंटर करती हैं और इस तरह से epithelial Tissue को न्यूट्रिशन मिलता है। यदि वो सिंगल लेयर है तो वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन यदि वो epithelial Tissue मल्टीपल लेयर है तो क्या होगा कि जो बेसमेंट मेम्ब्रेन के पास सेल्स होंगी उनके पास सफिशिएंट न्यूट्रिएंट पहुंच जाएगा, लेकिन जो सेल्स बेसमेंट मेम्ब्रेन से अवे होंगी, दूर होंगी, उन तक न्यूट्रिएंट आसानी से नहीं पहुंचेगा। नतीजा क्या होगा कि आउटर जो सरफेस है उस सरफेस का डेथ होगा और सेल्स वहां से रिमूव होती रहेंगी और न्यू सेल्स उसके जगह को रिप्लेस करती चली जाएंगी। अब हम लोग आते हैं अपने टाइप्स पे, epithelial Tissue के टाइप्स से अकॉर्डिंग टू फंक्शन, और ये कहाँ पे पाई जाएंगी। अब देखिए क्या काम है epithelial Tissue का, प्रोटेक्शन, एब्जॉर्प्शन एंड सिक्रेशन। अब कोई भी epithelial Tissue जो सिंगल लेयर का बना हो और फ्लैट हो, इसका मतलब क्या है कि कोई भी मटेरियल बहुत आसान, जो लिक्विड मटेरियल है, जो नॉन लिविंग मटेरियल है, बहुत आसानी से डिफ्यूज होकर इस के थ्रू क्रॉस कर सकता है। मीन्स कि वैसा epithelial Tissue जो किसी ऐसे सरफेस पे पाई जा रही है जिसका काम है किसी चीज़ को एब्जॉर्ब करना, तो वहाँ पे जो epithelial Tissue होंगी वो epithelial Tissue क्या होंगी, हमारी फ्लैट होंगी, हमारी वो सिंपल स्क्वैमस epithelial Tissue होंगी। यदि सपोज करें कि कोई, क्योंकि यदि वहाँ पे हम सपोज करें कि वहाँ पे कॉलमनर टिश्यू होंगी, तो कॉलमनर टिश्यू में क्या होगा कि यहाँ पे इसके कॉलम का शेप बहुत ज़्यादा लंबा है, तो जो न्यूट्रिएंट होंगे बहुत आसानी से इसको क्रॉस नहीं कर पाएंगे। मीन्स कि जिस जहाँ पे epithelial Tissue को एब्जॉर्प्शन फंक्शन परफॉर्म करना है वहाँ पे कॉलमनर टिश्यू नहीं पाई जाएंगी। वहाँ पे कौन सी टिश्यू पाई जाएंगी, तो that is the squamous epithelial Tissue.
यदि सपोज करें कि कोई ऐसा ऑर्गन है जहां एपिथेलियम है और वहां पे प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, तब उस कंडीशन में वहां पे जो टिश्यू पाई जाएंगी that will be the cube, cuboidal epithelial tissue या columnar epithelial tissue. Cuboidal epithelial tissue protection कम करेगा, लेकिन कॉलमनर epithelial Tissue प्रोटेक्शन ज़्यादा करेगा, और यदि वो मल्टी लेयर्ड होंगी तो उसकी प्रोटेक्शन और ज़्यादा हो जाएंगी। जैसे सपोज करें कि हमारे स्किन है तो स्किन के ऊपर जो epithelial Tissue है वो हमारी क्या होंगी, that is the stratified epithelium, जहाँ पे बहुत सारे मल्टीपल लेयर होंगे जो आसान, आसानी से उसको प्रोटेक्ट कर पाएंगे। आप जैसे महसूस करते होंगे, थोड़ा सा हम लोग सब्जेक्ट मैटर से अलग हटते हैं कि जैसे सपोज करें कि आपका स्किन है और स्किन पे कट लग गया, उसकी हीलिंग हो जाएगी। यदि सपोज करें कि आपका स्किन है और आप मोटरसाइकिल से या स्कूटर से चल रहे हैं और अचानक आपका रोड पे आपके स्किन के ऊपर स्क्रैच लग गई, स्क्रीन के इस स्क्रीन पे कट गई, तो आप क्या देखेंगे कि जहाँ पे कट लगी है ब्लेड से या किसी सीजर से तो वो हीलिंग फास्ट होगी, लेकिन यदि वही स्किन किसी सड़क के ऊपर किसी जगह से वहाँ पे खरोच आ गई तो वहाँ पे जो हीलिंग होगी वो हीलिंग स्लो हो जाती है। क्यों हो जाती है कि जब खरोच लगती हैं तो बहुत सारे जो लेयर्स हैं हमारी इस epithelial Tissue की, वो सारी की सारी लेयर्स डैमेज हो जाती हैं, और जब सारी लेयर डैमेज हो जाएंगी तो उसको रीजनरेट होने में टाइम लगेगा। लेकिन यदि वो कहीं पे कट लगी हुई है तो कट एक थोड़ी सी लेयर उसकी, अ, कट लगेंगी तो वो आसानी से रीजनरेट हो जाती हैं। तो इस तरह से हम लोग देखा कि जो, अ, epithelial Tissue है उनके फंक्शन के अकॉर्डिंग वहाँ पे epithelial Tissue के एपिथेलियल सेल्स का शेप होगा। जहाँ एब्जॉर्प्शन करना है वहाँ वो स्क्वैमस एपिथेलियल होगा, जहाँ प्रोटेक्शन करना है वहाँ क्यूबॉइडल होंगी या वहाँ पे वो कॉलमनर होंगी। फिर नेक्स्ट पॉइंट कहा जा रहा है कि यदि वो कॉलमनर है तो कॉलमनर में भी दो कैटेगरी पाई गई, एक को उन्होंने नाम दिया सिलिएटेड कॉलमनर और दूसरा उन्होंने क्या नाम दिया ग्लैंडुलर कॉलमनर। मीन्स कि जहाँ पे, अ, कॉलम है जो सीलिया है, जैसे सपोज करें कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में क्या होता है, हेयर्स पाए जाते हैं, छोटे-छोटे हेयर्स पाए जाएंगे और उन हेयर्स को हम क्या नाम देते हैं, इट इज ए सीलिया। और सीलिया का मेन फंक्शन क्या होता है कि जो लिक्विड है, जो म्यूकस सिक्रीट हो रही है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, उस लिक्विड को वहां से बाहर को एक्सक्रीट करे। बॉडी में और भी जगह पे सीलिया पाई जाती हैं, लेकिन अभी आपको उन ऑर्गन का ज़्यादा डिटेल मालूम नहीं है, इसलिए मैं उसका एग्जाम्पल यहाँ पे कोट नहीं कर रहा हूँ। मैं वही एग्जाम्पल कोट कर रहा हूँ जिसके बारे में आपको आइडिया है। तो जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है वहाँ पे सीलिया पाई जाती हैं और इस, और ये सीलिया किसके ऊपर पाई जाएंगी, तो ऑन द कॉलमनर सेल्स। और इस सीलिया का मेन फंक्शन क्या होगा, to excrete the mucus from the respiratory tract.
अब कुछ ऐसे कॉलमनर सेल्स होंगे जिनमें ग्लैंड्स पाई जाएंगे। जैसे मान लीजिए कि हमारे बॉडी में स्टमक है, उस स्टमक में एंजाइम सिक्रीट होती हैं, या इंटेस्टाइन है, उस इंटेस्टाइन में एंजाइम सिक्रीट होंगी। तो वहाँ पे जो सेल्स होंगे, जो एपिथेलियम सेल्स होंगे, वो हमारी कौन सी होंगी? That is the glandular columnar epithelium. Means इस कॉलम शेप में ग्लैंड्स बनी होंगी जहाँ से केमिकल एंजाइम्स या वहाँ से एंजाइम्स या कोई भी केमिकल सिक्रीट होती रहती हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि जो हमारी epithelial Tissue के डिफरेंट शेप्स हैं वो जिस पार्ट में पाए जाते हैं वहाँ की जो फंक्शंस है उसके अकॉर्डिंग अपने शेप को ये चेंज करते हैं। तो हम लोगों ने ये आज जान लिया कि सिंपल epithelial Tissue कितने टाइप्स की होती हैं। अब आइए हम लोग इसी में से एक एक करके इनका हम लोग डिटेल स्टडी करते हैं। सबसे पहला हो गया कि सिंपल स्क्वैमस epithelial Tissue. इस सिंपल स्क्वैमस epithelial Tissue का एक और नाम देते हैं, that is the pavement membrane. अब देखिए वर्ड आया पेवमेंट। कभी सोचा आपने कि पेवमेंट का क्या मतलब होता है? आप रोड पे चलते होंगे, सड़क पे चलते होंगे और सड़क के साइड में बहुत सारे टाइल्स लगे हुए होंगे और वो टाइल्स किसके लिए होती हैं? फुटपाथ के, उसे हम लोग फुटपाथ कहते हैं, या जो पैदल यात्री होते हैं वो उस टाइल्स के ऊपर चलते हैं और जो रोड होती हैं वो मोटर व्हीकल के लिए होती हैं। तो वो जो फुटपाथ है उसके लिए एक और इंग्लिश में वर्ड है, उसे हम क्या कहते हैं? <coughs> उसे हम लोग कहते हैं it is pavement. Means कि जो स्क्वैमस epithelial Tissue है इसके अंदर जो सेल्स होंगी वो फ्लैट सेल्स होंगी और देखने में कैसा लगेगा? उस पेवमेंट की तरह। जैसे सपोज करें कि हमारे रूम घर के अंदर बहुत सारे टाइल्स लगे हुए हैं और टाइल्स लगने से जो फर्श जैसे प्लेन दिखता है, ठीक उसी तरह से सिंपल स्क्वैमस epithelial Tissue भी दिखतेगा। और ये क्या होगा कि इसके अंदर क्लोजली पैक्ड सेल्स होंगे जो बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर पाई जाएंगी। ये हो गया हमारा स्क्वैमस एपिथेलियम। नेक्स्ट हमारा है that is the simple cuboidal epithelium. नाम से क्लियर है कि cuboidal means cubical, cubical means कि जो स्क्वायर शेप का स्ट्रक्चर, जब शेप हो कैसा होगा, स्क्वायर शेप का हो और उसके बीच में राउंड न्यूक्लियस होगा, उससे हम लोग क्या कहेंगे? It is the cuboidal epithelium. अब ये कहाँ पाई जाएंगी? इसका मेन काम क्या है? प्रोटेक्शन, और इसके साथ साथ ये थोड़ी बहुत एब्जॉर्प्शन का भी काम कर लेता है। जैसे स्क्वैमस वाला कहाँ पाया जाता था? जहाँ पे एब्जॉर्प्शन हो रहा है। क्यूबॉइडल कहाँ पाया जाएगा? जहाँ पे प्रोटेक्शन भी चाहिए और एब्जॉर्प्शन भी चाहिए, तो वहाँ पर क्यूबॉइडल एपिथेलियम पाई जाएंगी। यूजुअली ये हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे ग्लैंड्स हैं, ओवरीज हैं, टेस्टिस हैं, सलेवरी ग्लैंड है, पैंक्रियाटिक ग्लैंड है, रीनल ट्यूब्यूल है, इन सभी जगह पे ये हमारी क्यूबॉइडल epithelial Tissue पाई जाती है।
नेक्स्ट हो गया कॉलमनर। नाम से ही क्लियर है कि इसका जो सेल होगा वो इलोंगेटेड सेल्स होगा। इलोंगेटेड सेल्स का मतलब क्या हो गया कि उसकी जो लेंथ होगी वो लेंथ ज़्यादा होगी और ये कॉलम लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर देगा और इस तरह की जो सेल्स होंगी उसे हम क्या नाम देंगे, it is the columnar epithelium. इसके बारे में कहा जा रहा है कि जो ये बेसमेंट मेम्ब्रेन की तरफ ये जो होंगी वो हमारी थोड़ी सी वाइडर होंगी और जो आउटर साइड में होगी वो हमारी क्या होगी, थोड़ी सी नैरो होंगी। मीन्स कि slightly narrow towards the, sorry, slightly narrow towards the basement membrane and slightly broader towards the free surface. मैं तो वो गलत बोल गया। नेक्स्ट is the elong, इसका जो न्यूक्लियस होगा वो इलोंगेटेड होगा और इसका जो न्यूक्लियस है वो सेंटर में नहीं पाया जाएगा, सेंटर से अवे पाया जाएगा। अब आप याद कीजिए कि सेल चैप्टर में हम लोगों ने स्टडी किया था कि जब न्यूक्लियस सेंटर से अलग पाई जाती हैं तो उस तरह के न्यूक्लियस को हम लोग क्या नाम देते हैं, याद कीजिए, उससे हम लोग कहते हैं it is the acentric nucleus. तो जो हमारी जो कॉलमनर सेल्स हैं, इस कॉलमनर सेल्स में एसेंट्रिक न्यूक्लियस पाई जाती हैं। फिर कहा जा रहा है कि जो कॉलमनर सेल्स हैं उस कॉलमनर सेल्स को हम लोग गॉबलेट सेल्स या ग्लैंडुलर सेल्स भी कहते हैं। मतलब क्या होगा कि वैसा epithelial Tissue जिसके द्वारा म्यूकस सिक्रीट हो रहा होगा तब हम उसे क्या कहेंगे, it is the goblet cells. और ये कहाँ कहाँ पाई जाएंगी, तो in stomach, intestine, rectum, gall bladder, bile duct, respiratory tract, mean जहाँ पर भी म्यूकस पाई जाएंगी। म्यूकस मीन्स वैसा लिक्विड जो हमारे ऑर्गन को मॉइस्ट रखता हो, उस लिक्विड को क्या कहते हैं, it is mucus. जैसे आप अपने बक्कल कैविटी को देखते होंगे कि वहाँ पे हमेशा मॉइस्ट रहता है, नोज़ को देखते होंगे हमेशा मॉइस्ट रहता है, और इसी तरह से इंटरनल जो ऑर्गन्स हैं वो इंटरनल ऑर्गन्स भी मॉइस्ट रहती हैं और जिसके चलते वो मॉइस्ट रहती हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, it is mucus से। और उस सेल को हम क्या नाम देंगे, म्यूकस सेल और गॉबलेट सेल से। तो कुछ जो हमारी जो कॉलमनर एपिथेलियम है वो एपिथेलियम इस म्यूकस को सिक्रीट करती हैं और एक मतलब बॉडी के इंटरनल और कोई भी ऑर्गन आप नाम ले लो वहाँ पे म्यूकस से सेल जरूर पाई जाती हैं। अब आगे हमारी ग्लैंडुलर सेल्स, ग्लैंडुलर सेल मालूम है हमें कि इंटेस्टाइन में सिक्रीट होता है या जीआई स्टमक में सिक्रीट होता है। तो ये हमारा क्या हो गया, it is the gastric gland, मतलब स्टमक के अंदर, इंटेस्टाइनल ग्लैंड में इंटेस्टाइन के अंदर, पैंक्रियाटिक लोब्यूल मतलब पैंक्रियास के अंदर। तो आप इस नामों से हो सकता है थोड़ा सा डर रहे होंगे, लेकिन आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आगे जब हम लोग चैप्टर्स पढ़ेंगे तो आप इन नाम से फेमिलियर हो जाएंगे कि ये सारी क्या है। फंक्शन में मालूम है, secretion, absorption and protection. Simple ciliated, simple ciliated means कि ये कॉलमनर या कुबाइडल होगा और उसके ऊपर सीलिया पाई जाएंगी। ये सीलिया क्या होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है और सीलिया अराइज कहाँ से होता है, तो from the granules in the epithelial cells की epithelial सेल्स के अंदर जो ग्रैन्यूल्स हैं उन ग्रैन्यूल्स से ये सीलिया अराइज होता है। डायग्राम से आपको क्लियर हो रहा होगा। Next is the mucus globular, हम पहले पढ़ चुके हैं कि जहाँ पे म्यूकस सेल्स है, जहाँ पे ये हमारी हो गई म्यूकस जिससे कि लिक्विड सिक्रीट हो रही है, म्यूकस सिक्रीट हो रही है, तो इसे हम लोग कहेंगे, अ, म्यूकस, अ, म्यूकस सेल या गॉबलेट सेल्स। और ये कहाँ कहाँ पाई जाएंगी? तो ये हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में पाई जाती हैं, ओविडक्ट मीन्स ओवरी में पाई जाएंगी, यूटेरस में पाई जाएंगी, ब्रेन में पाई जाएंगी और बहुत जगह मीन्स बॉडी के जि-, जितने इंटरनल ऑर्गन्स है सभी जगह ये पाई जाती हैं। सीलिया का फंक्शन क्या है? तो सीलिया का फंक्शन मालूम है कि ये मूव करता है, ये वाइब्रेट करता रहेगा, जो कि मटेरियल को मूव करेगा from one place to another place inside the organ. जैसे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में पाई गई तो जो म्यूकस होगा उसको ये मूव करेगा, यूटेरस में पाई जाएंगी तो वहाँ जो लेडीज़ की जो एग्स होंगी, जो ओवम होगी, उनको मूव करेगा। इस तरह से सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड ब्रेन के अंदर, इन नाम आपको सारे नए लग रहे होंगे, कंफ्यूजिंग लग रहे होंगे, लेकिन घबराइए ना नहीं। आप जब हम लोग आगे चैप्टर्स पढ़ेंगे डिफरेंट सिस्टम, तो ये सारे नाम आप फैमिलियर हो जाएंगे और उसमें बहुत आसानी से आप इन नाम को याद कर लेंगे। सीलिया का फंक्शन क्या हो गया? तो सीलिया क्या हो गया कि सिलिएटेड एपिथेलियम है, always remain in the vibrating state, जो वाइब्रेट करता रहता है ताकि मटेरियल को वो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सके। स्यूडो स्ट्रेटिफाइड, इसका मेन फंक्शन क्या हो गया? जो भी मल्टी लेयर्स होंगे या जो कॉलमनर होंगे उनका मेन फंक्शन क्या होता है? प्रोटेक्शन। तो इसका मेन पर्सन, पर, मेन फंक्शन क्या है? That is to protect, that is to secrete, move the secretion glands etcetera. These all are the function of the, uh, हमारी स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। अब कहा जा रहा है जो स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम है इसको दो ग्रुप में डिवाइड किया गया। यदि वो कॉलम शेप है और मल्टी लेयर्ड दिख रहा है, है नहीं लेकिन दिख रहा है, तो इसे कहेंगे स्यूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलमनर एपिथेलियम। यदि वो कॉलमनर एपिथेलियम है और सीलिया है और मल्टी लेयर्ड दिख रहा है लेकिन है नहीं, तो उसे क्या कहेंगे? Pseudo stratified columnar ciliated epithelium. ये सारे ऑर्गन्स का नाम है जहाँ जहाँ पर ये चीज़ें पाई जाती हैं। अब आई बारी कंपाउंड एपिथेलियम की। इस तरह से हम लोगों ने यह जाना कि सिंपल epithelial Tissue के क्या स्ट्रक्चर है और क्या फंक्शन है। शुरू में हम लोगों ने यह जाना था कि epithelial Tissue टू टाइप्स की हैं। एक का नाम दिया गया था सिंपल एपिथेलियल और दूसरे का नाम दिया गया था compound epithelial. Simple epithelial means single layer, compound epithelial means two और more than two layers of the epithelial cells. अब ये जो कंपाउंड एपिथेलियल हैं इनको फिर हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं। एक को कहते हैं स्ट्रेटिफाइड epithelial Tissue और दूसरे में कहेंगे transitional epithelial tissue. Stratified epithelial tissue and transitional epithelial tissue.
जो स्ट्रेटिफाइड epithelial Tissue है उसको फर्दर हम लोग फोर क्लासेस में या फोर टाइप्स में डिवाइड करते हैं। ये हमारा नाम है, नाम से ही क्लियर हो जाएगा कि ये stratified squamous epithelial tissue, stratified columnar epithelial tissue, stratified cuboidal, stratified ciliated columnar epithelial tissue. Means चार टाइप हो गए, नाम से ही क्लियर है, squamous, cuboidal, columnar and ciliated. Single layer है तो उससे पहले सिंपल लगा देंगे, और मोर देन टू लेयर्स है तो उससे पहले हम लोग स्ट्रेटिफाइड लगा देंगे। हमने क्या कहा था कि हम सिर्फ वर्ड यूज करेंगे कंपाउंड, स्ट्रेटिफाइड नहीं यूज करेंगे, क्योंकि स्ट्रेटिफाइड के अलावा एक और कंपाउंड epithelial Tissue होता है जिसे हम लोग नाम देते हैं it is the transitional epithelial tissue. Transitional epithelial tissue. ये ट्रांजिशनल epithelial Tissue क्या है कि वैसा epithelial Tissue जिसके अंदर दो या दो से ज़्यादा शेप का सेल्स, एपिथेलियल सेल्स पाई जाएंगे। ऊपर क्या स्टडी किया, स्ट्रेटिफाइड कॉलमनर मीन्स सारे के सारे सेल्स क्या है, कॉलमनर है। स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस मीन्स सारे के सारे जो सेल्स हैं वो स्क्वैमस हैं, स्केल शेप के हैं। स्ट्रेटिफाइड क्यूबाइडल मीन्स सारे के सारे क्यूबिकल शेप के हैं। इस तरह से उनका नाम देंगे। लेकिन यहाँ पे क्या होंगे कि जितने भी सेल्स होंगे वो सेल्स डिफरेंट शेप्स के होंगे और इसलिए इसका नाम दिया जाता है it is the transitional epithelium. अब आइए हम लोग इनका डिटेल जानने की कोशिश करते हैं कि स्ट्रेटिफाइड एपि-, स्क्वैमस एपिथेलियम किसे कहेंगे। कि सेवरल लेयर ऑफ सेल्स मालूम हम लोगों को, जो ऊपर सबसे ऊपर होगा उसे कहेंगे सुपरफिशियल लेयर, उसके नीचे होगा उसे कहेंगे इंटरमीडिएट लेयर, और जो सबसे नीचे होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, it is the germinative layer. Germinative layer means कि वहाँ से नए नए सेल्स का जनरेशन हो रहा है, और इंटरमीडिएट मतलब जो बीच में है, और सुपरफिशियल मतलब जो सबसे बाहर क्यों है। दूसरा हो गया हमारा जो स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल है, फिर कहा जा रहा है कि ये दो पार्ट में डिवाइड की जाती हैं। एक को कहते हैं केराटिनाइज्ड स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल और दूसरे लोग कहेंगे non keratinized stratified squamous epithelial. अब देखिए यहाँ पे वर्ड है केराटिनाइज्ड। एक्चुअल में जो केराटिनाइज्ड वर्ड है ये वर्ड आया है from the word keratin. Keratin एक केमिकल है। अब देखिए कहा जा रहा है कि जो स्क्वैमस एपिथेलियल है, जो स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल है, वो स्किन के ऊपर ही पाई जाती है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि बकल कैविटी में पाई जाएंगी, जीआईटी में, यूरेथ्रा मीन्स बॉडी का जो इंटरनल ऑर्गन है वहां पर भी स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल पाई जा रही हैं, और जो बॉडी का आउटर ऑर्गन है वहां पर भी स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल पाई जा रही हैं।
लेकिन दोनों में क्या डिफरेंस है कि जब हम स्किन को टच करते हैं तो हमें किसी तरह का बहुत ज़्यादा सेंसेशन महसूस नहीं होता। इसको हम टच करेंगे, इसके ऊपर फ्रिक्शन होगा तो ये फ्रिक्शन को बहुत हद तक बर्दाश्त कर सकता है, प्रेशर होगा उस प्रेशर को भी ये बर्दाश्त कर सकता है। लेकिन सपोज करें कि हमारे बॉडी का इंटरनल ऑर्गन है, यदि उस इंटरनल ऑर्गन को किसी तरह से टच किया जाए तो वहाँ पे अनबियरेबल सेंसेशन हो जाएगी। वो किसी भी प्रेशर को या किसी फ्रिक्शन को बहुत आसानी से टॉलरेट नहीं कर पाएगा। और ये क्यों नहीं होता है, ऐसा डिफरेंस क्यों है? तो due to the chemical that is called keratin. Means जो स्किन है, स्किन के एपिथेलियल सेल्स में केराटिन पाई जाती हैं और जो केराटिन होती हैं वो उसे टफ बनाती हैं, उसे हार्ड बनाती हैं और वो सारी की सारी साइटोप्लाज्म को वहाँ से वो रिप्लेस कर देती हैं और साइटोप्लाज्म की जगह पर क्या आ जाती हैं, दैट इज द केराटिन। तो इस तरह के स्क्वैमस एपिथेलियल को क्या नाम देंगे, केराटिनाइज्ड स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम, और ये स्किन में पाई जाती हैं। और जहाँ पे ये केराटिन नहीं पाई जाएंगी उसे हम नाम क्या देंगे, non keratinized stratified squamous epithelium. Means यहाँ पे सेल के अंदर साइटोप्लाज्म पाई जाएंगी, वहाँ पे किसी भी तरह कोई केराटिन नहीं पाई जाएंगी। बॉडी के अंदर का जितने भी ऑर्गन है सभी ऑर्गन में non keratinized stratified squamous epithelial पाई जाती हैं। ये हमारी है बकल कैविटी, जीआईटी, यूरेथ्रा का लोअर पार्ट, वेजाइना, यूटेरस का लोअर पार्ट, कॉर्निया मतलब आइज का पार्ट है, दैट इज द कॉर्निया। यहाँ डायग्राम दिखाया जा रहा है कि पाम है, सोल है, बकल कैविटीज है, आइज है। तो इस तरह से ये हमारे स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल इनके आउटर सरफेस पे पाई जाती हैं। अब आई ट्रांजिशनल, क्या कहा इसमें डिफरेंट शेप्स की होंगी। तो जो सबसे इनर मोस्ट लेयर होगा वो हमारा कॉलमनर शेप का होगा। डायग्राम देख लीजिए, इनर मोस्ट लेयर क्या होगा हमारा, कॉलमनर शेप का हो गया। जो हमारी मिडिल लेयर है मीन्स इंटरमीडिएट लेयर है वो पॉलीहेड्रल शेप की हो गई, और जो सुपरफिशियल लेयर है मीन्स आउटर लेयर है वो हमारी ग्लोबुलर शेप की हो गई। इसमें कोई भी बेसमेंट मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती हैं। फिर कहा जा रहा है कि इसके अंदर सेल डिवीजन होता है, that is by the mitosis, और इसके अंदर इलास्टिसिटी ज़्यादा होती है। जैसे अब एग्जांपल लें कि गॉल ब्लैडर है, गॉल ब्लैडर में जैसे जैसे यूरिन भरती जाती है उसकी जो सॉरी जो यूरिनरी ब्लैडर है, यूरिनरी ब्लैडर में जैसे जैसे यूरिन भरती जाएंगी वैसे वैसे यूरिनरी ब्लैडर का साइज इंक्रीज होता चला जाएगा, और जब <coughs> वहाँ से यूरिन बाहर निकल जाएंगी तो उसका साइज क्या होगा, वो छोटा हो जाएगा। तो ये जो साइज इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है वो किसके चलते हो रही है, due to the transitional epithelium.
इस तरह से हम लोगों ने ये स्टडी किया, that is the about the epithelial tissue, कि epithelial Tissue क्या होती हैं, कितने टाइप्स की होती हैं और उसका क्या स्ट्रक्चर है। अब हम लोग जानेंगे about function of the epithelial tissues. हम लोग पढ़ चुके हैं मेनली जो थ्री फंक्शंस हैं, that is the protection, secretion and absorption. अब हम लोग देखेंगे कि बॉडी के किस पार्ट में इसका क्या फंक्शन है, ये कहाँ कहाँ पाई जाएंगी। Skin, GIT wall, renal tubule, respiratory tract, ये हमारी होगी skin, GIT wall, renal tubule, respiratory tract, renal system, sense organ, repairing, digestive juice, reproductive organs, hair and nail. Mean इन सभी जगह पर epithelial Tissue उनके आउटर सरफेस पे पाई जाएंगी। अब देखते हैं कि हर एक जगह पर इसका क्या फंक्शन है। जैसे स्किन पे पाई जाएंगी तो वहाँ पर ये बैरियर की तरह काम करेगा between the internal environment and external environment. ये इसके साथ साथ ये प्रोटेक्ट करेगा जो इंटरनल ऑर्गन है उसको प्रोटेक्ट करेगा, किससे, तो बाहर के इन्फेक्शियस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, बाहर के मैकेनिकल इंजरी से, बाहर के टॉक्सिक से, और ये सरफेस को हमेशा मॉइस्ट भी रखेगा and it will act as a first line of defence. तो इस तरह से हमने देखा कि स्किन के अंदर जो एपि, एपि, epithelial सेल्स हैं वो ये, ये फंक्शन परफॉर्म करते हैं। इसके अलावा ये जीआईटी के दीवार में पाई जाएंगी। जब जीआईटी के दीवार में पाई जाएंगी मीन्स स्टमक हो या इंटेस्टाइन हो, वहाँ पाई जा रही हैं, तो वहाँ इसका क्या फंक्शन होगा, that is the absorption of the food. और सिर्फ एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड ही नहीं, वहाँ वो डाइजेस्टिव जूस भी सिक्रीट करेंगे। मीन्स यहाँ पे दोनों काम कर रही हैं, सिक्रीशन का भी काम कर रही हैं और इसके साथ साथ <coughs> एब्जॉर्प्शन का भी काम कर रही हैं। नेक्स्ट हमारा हो गया रीनल ट्यूब्यूल। रीनल ट्यूब्यूल हमारी किडनी में पाई जाती हैं, जहां ये वाटर को एब्जॉर्ब करता है। यूरिन होता है, वहाँ रीनल ट्यूब्यूल के द्वारा यूरिन का सिक्रीशन होता है, यूरिन का फॉर्मेशन होता है। हमारे बॉडी में सेंस ऑर्गन्स हैं। सेंस ऑर्गन्स कौन-कौन से हैं, जैसे स्किन हो गई, आइज हो गई, नोज़ हो गई, ईयर हो गया, टंग हो गई, ये सारे हमारे सेंस ऑर्गन हैं और इस सेंस ऑर्गन में भी एपिडर्मल epithelial Tissue पाई जाती हैं। जो स्किन का कलर है वो कलर किसके डिसाइड होता है, या आइज का जो कलर है वो कलर किससे डिसाइड होगा, तो स्किन या आइज में जो epithelial Tissue है उसके अंदर कौन सी केमिकल पिगमेंट ज़्यादा है, यदि पिगमेंट ज़्यादा होगा तो पर्सन का जो कम्प्लेक्शन फेयर मीन्स डार्क हो जाएगा, यदि वो पिगमेंट कम होगा तो कम्प्लेक्शन जो होगा वो फेयर हो जाएगा। Epithelial Tissue जो होगा ये री-, रिपेयर का भी काम करता है, मीन्स रीजनरेट करके उस ऑर्गन को, अ, ऑर्गन का इंजर्ड टिश्यू को रिमूव करेगा। इसके अलावा ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं, वहाँ पर ये ओवरीज में काम करती हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, जेनिटल ट्रैक्ट है, हेयर है, नेल है, और ये सारी फंक्शंस है। These are the functions of the epithelial tissue. इस तरह से हम लोगों ने ये चैप्टर, ये टॉपिक कंप्लीट किया, epithelial Tissue, इनका क्या स्ट्रक्चर है, और इस तरह से हम लोगों ने पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर लिया, पूरे टॉपिक को कंप्लीट कर लिया, that is the epithelial tissue structure and function. Next class में कोई और टिश्यू के बारे में डिस्कशन करेंगे, उनका क्या स्ट्रक्चर होता है और क्या फंक्शन होता है। मैंने पूरी क्लास लेंथी क्लास बनाई है, इसलिए कि मुझे ऐसा महसूस होता है कि आप एक क्लास देखने के बाद फिर दूसरे क्लास को आसान व्यू नहीं करते, तो आप इसी टॉपिक को एक बार आपने समझ लेंगे, सारी पॉइंट क्लियर हो जाएंगी। और यदि कोई प्रॉब्लम हो, कोई सावधान दिक्कत हो या कोई डाउट्स हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और मुझे ये भी बताएं कि क्या ये इतनी लेंथी क्लास एक साथ मैं अपलोड करूं या इसे पार्ट में अपलोड करूं। आपका फीडबैक की मुझे इंतज़ार रहेगी। उम्मीद करता हूं अपना फीडबैक ज़रूर देंगे ताकि उसी के अकॉर्डिंग हम आगे के अपने स्ट्रेटजी को मेंटेन रख सकें। Thank you very much for remaining with me for such a long duration. Thanks a lot.